दोस्तों दुनिया में तरह तरह के लोग मौजूद हैं और हर इंसान की अपनी एक अलग पसंद होती है, जिस पसंद में उनके फेवरेट कैरेक्टर्स भी शामिल होते हैं। हालांकि कुछ लोग अपने फेवरेट कैरेक्टर्स को बस केवल पसंद ही करते हैं, लेकिन कुछ लोग इनके पीछे पागल हो जाते हैं और उनके जैसी अपीयरेंस पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। अब जैसे कि आप हमारे आज के इन नमूनों को देख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने फेवरेट कैरेक्टर जैसा दिखने के लिए अलग अलग तरह की चीजें आजमाई जो आपको बिल्कुल हैरान करके रख देंगी। एनेटी एडवर्ड्स। दोस्तों क्या आपको रोगर रैबिट के ऊपर बनी फिल्म में जेसिका रैबिट का कैरेक्टर याद है? तो हम आपको बता दें कि ये वो फिक्शनल कैरेक्टर है जो जब जो भी चीज चाहती थी उसे पा लेती थी, और वो भी सिर्फ और सिर्फ अपनी बेहद ही आकर्षक फिजिकल अपीयरेंस की वजह से। जी हाँ दोस्तों, इस कैरेक्टर का फिजिकल अपीयरेंस वाकई में बहुत ही सेडक्टिव था और इसी कैरेक्टर की वजह से रोजर रैबिट फिल्म इतनी ज्यादा सक्सेसफुल हुई और ये पहली इन्वेंटेड कैरेक्टर थी जो प्लेबॉय के कवर में भी आ चुकी है, जिससे आपको इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाजा लग ही गया होगा। दोस्तों ये कैरेक्टर इतना ज्यादा फेमस था कि कई सारी फैशन कंपनीज ने इसके ऊपर अपना फैशन कलेक्शन बना डाला। हम आपको बता दें, जेसिका के लाल बाल और लाल ड्रेस का स्टाइल कई सारी सेलिब्रिटीज ने कॉपी भी किया, जिसमें रिहाना, कैटी पेरी जैसे कई सारी बड़ी सेलिब्रिटीज भी आती हैं। और जब इनकी फिल्म रिलीज हुई तो प्लास्टिक सर्जरी इंडस्ट्री में जैसे क्रांति सी आ गई, क्योंकि हर कोई जेसिका जैसे फिजिकल अपीयरेंस पाने के लिए बेताब हो गया। अब आप ही बताइए, कौन लड़की ये नहीं चाहेगी कि वो सेडक्टिव दिखे? लेकिन दोस्तों आप जिस महिला से मिलने वाले हैं उसने तो इस कैरेक्टर के पीछे बिल्कुल हद ही पार कर दी। जी हाँ, मिलिए एनिटा एडवर्ड से, जिसने दर्जनों सर्जरीज करवाई और हजारों डॉलर पानी की तरह बहा दिए, वो भी सिर्फ और सिर्फ इसलिए ताकि वे जेसिका जैसी दिख सकें। हम आपको बता दें, जब इन्होंने ऐसा किया तो ये ऑलरेडी 57 साल की हो चुकी थी। हालांकि पहले एक मॉडल के रूप में काम करती थी और उसके साथ ही ये दुनिया के सबसे बड़े रैबिट की ऑनर भी रह चुकी है, जिसकी वजह से इनके रैबिट का नाम Guinness Book of World Record में भी आ गया। दोस्तों इन्होंने अपने ब्रेस्ट की सर्जरी के साथ अपने डाइट पर भी ध्यान दिया और अगर हम इंटरनेट की माने तो इन्होंने 3 महीनों तक रैबिट की तरह खाया भी। हर्बर्ट चावेज। दोस्तों सुपर हीरो कैरेक्टर के फैन होना बहुत नॉर्मल बात है और बहुत से लोग सुपर हीरोज का एडमायर करते हैं, लेकिन उनके फैन होना और उनके फेवरेट सुपर हीरो कैरेक्टर के टॉयज वगैरह खरीदना तो एक हद तक ठीक भी है, लेकिन कुछ लोग इसके भी बियॉन्ड चले जाते हैं। अब जैसे कि आप हर्बर्ट चावेज को ही देख लीजिए, जो सुपरमैन के बचपन से फैन है।
और जैसे जैसे बड़े हुए इनका ये प्यार जुनून में बदलने लगा, जहां इन्होंने सुपरमैन से रिलेटेड हर एक चीज कलेक्ट करना शुरू कर दी, फिर चाहे वो कॉमिक बुक हो या फिर कुछ और। इसी के साथ इनका नाम Guinness book of world record में दर्ज भी हो गया, जहां पर ये एक ऐसे इंसान बन गए जिन्होंने सबसे ज्यादा सुपरमैन के कलेक्शन कलेक्टेड किए थे। लेकिन ये यहीं पर कहां रुकने वाले थे, इन्होंने खुद सुपरमैन की तरह दिखने की ठान ली, जिसके बाद इन्होंने कई सारी सर्जरीज करवाई, जिसमें अपनी नाक की सर्जरी से लेकर अपने स्किन तक को इन्होंने ट्रांसफॉर्म कराने की ठान ली। वैसे तो ये बिल्कुल भी सुपरमैन की तरह दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन इन्होंने बस मन बना लिया था कि चाहे जितने भी पैसे क्यों ना खर्च कर दिए जाएं, ये सुपरमैन की तरह दिखकर ही मानेंगी। हालांकि उसके लिए इन्होंने पैसे खर्च करने के साथ साथ दर्द भी काफी सहा, जहां इन्होंने अपनी बॉडी में कुछ ऐसे इंजेक्शन भी लगवाए जिससे इनकी बॉडी का कलर व्हाइट हो जाए, और इन्होंने अपनी नकली एब्स बनवाने के लिए मेडिकल साइंस का यूज किया, जिसकी मदद से आप एब्स होने का इल्यूजन क्रिएट कर सकते हैं। खैर दोस्तों, कुछ भी हो, लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी ये सुपरमैन लग रहे हैं या नहीं, इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दे दो। क्लाउडिया सेरा। दोस्तों, इस दुनिया में दो तरह की लेडीज होती हैं, एक तो वो जो खुद प्रेसिडेंट बनना चाहती हैं और दूसरी वो जिन्हें प्रेसिडेंट बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, बस उनकी वाइफ जरूर बन जाए। <laughs> नहीं नहीं, हम किसी को जज नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये तो एक तरह का शौक है जिसमें हमें तो नहीं लगता कि कोई बुराई है, क्योंकि जितने ही फेमस प्रेसिडेंट होते हैं उतनी फेमस उनकी वाइफ भी होती हैं। अब आप चाहे मिशेल ओबामा को ले लीजिए या फिर मेलानिया ट्रंप को। वैसे दोस्तों, मेलानिया की बात ही अलग है, क्योंकि इन्होंने 16 साल की उम्र से ही मॉडलिंग में अपना करियर बना लिया था, जिसके बाद से इन्होंने पॉपुलैरिटी की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर दी और इनकी शानदार पर्सनैलिटी दुनिया भर के फैशन लवर्स को बड़ा भाती है। अब आप क्लाउडिया ज़रा नाम की एक इंटीरियर डिजाइनर के बारे में सुनिए, जिन्हें मेलानिया इतनी ज़्यादा पसंद आए कि इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी उनके जैसा बनने में बिता दी, जहां इन्होंने $50,000 खर्च करके अपने चिक बोन्स, अपने नाक की हड्डी के साथ साथ ब्रेस्ट और स्टमक वगैरह में भी काफ़ी चेंजेस करवा दिए। दोस्तों, क्लाउडिया कहती हैं कि एक दिन जब वो एक लड़के के साथ डेट पर गई तो उसने इनसे कहा कि वो अपनी एज से कुछ ज़्यादा ही बड़ी लगती है, और उस समय ये 41 साल की थी। लेकिन इंसान जैसा सोचे वैसा हमेशा तो होता नहीं है ना, इसी वजह से इतनी सारी सर्जरीज पर पैसा खर्च करने के बावजूद भी क्लाउडिया मिलानिया जैसी नहीं बन पाई। लेकिन अब इन्होंने सोचा है कि ये किसी की तरह बनने की कोशिश नहीं करेंगी और खुद की अपीयरेंस से खुश रहेंगी। रोड्रिगो एल्विस। दोस्तों, जब लड़कियां छोटी होती है तो उन्हें बारबी का कितना ज्यादा शौक होता है, ये तो आपने कहीं ना कहीं तो देखा ही होगा, क्योंकि पिंक कलर के आउटफिट में परफेक्ट दिखने वाली बारबी को भला कौन लड़की पसंद नहीं करेगी। लेकिन दोस्तों, क्या सिर्फ लड़कियां ही बारबी को पसंद करती है? अब इस सवाल का जवाब आपको देंगे ब्राजील में रहने वाले रोड्रिगो एल्विस, जिन्होंने खुद को बारबी की तरह दिखाने के लिए करीब $8 लाख खर्च कर दिए। दोस्तों, खुद को बारबी की तरह दिखाने के लिए इन्होंने कई सारी सर्जरीज करवाई, जिसकी गिनती दर्जनों में है।
पर क्या सर्जरी करवाने के बाद इन्हें वो अपीयरेंस मिल पाई जो इन्हें चाहिए थी? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर एक लड़की चाहे तो वो भी बारबी जितनी खूबसूरती सर्जरी की मदद से तो नहीं पा सकती, लड़का तो दूर की बात है। इसीलिए इनका प्लान थोड़ा बदल गया और फिर इन्होंने दोबारा से $1 लाख खर्च करके अपना जेंडर चेंज करवाने की सोच ली, जहां इन्होंने अपने सभी मेल बॉडी पार्ट्स को फीमेल पार्ट्स में ट्रांसफॉर्म करवाया, जिसके बाद इन्होंने कई सारी सर्जरीज करवाई ताकि और ज्यादा अट्रैक्टिव लग सकें, जिसमें फेस, ब्रेस्ट और लिप्स की सर्जरी शामिल है। और इन सभी चीजों को करने के बाद ये जनाब अब महिला में बदल गए हैं, जो कुछ इस तरह दिखाई देते हैं। लेकिन ठहर जाइए, क्योंकि अभी तो ये बहुत कुछ बदलना बाकी है, जिसमें सबसे ज्यादा जरूरी आवाज है, क्योंकि भला इन्होंने इतनी अट्रैक्टिव लड़की का रूप तो धारण कर लिया और ऐसे में अपनी पुरानी फटी हुई आवाज में बोलेंगे तो किसको अच्छा लगेगा। इसीलिए अभी इन्हें वोकल कॉर्ड सर्जरी भी करवानी है। दोस्तों उम्मीद है आपको अपने होस्ट और दोस्त सैम की इस वीडियो में मजा आ रहा होगा, और अगर हाँ तो वीडियो को लाइक तो करते चलिए। ऑली लंदन। दोस्तों पिछले कुछ सालों से के पॉप हर जगह छाया हुआ है और अगर आपने कोरियन पॉप म्यूजिक नहीं सुना तो कोई बात नहीं, क्योंकि कोरियन म्यूजिक बैंड जिसका नाम BTS है ये बहुत ही ज्यादा फेमस है। हालांकि बाकी कोरियन बैंड भी बहुत ज्यादा फेमस है, लेकिन इसकी रीच इंटरनेशनली है। हालांकि हो सकता है कि आपने इनके गाने ना सुने हो, पर अब ये भी तो सही नहीं है ना, जिसे आप जानते ना हो वो फेमस ही ना हो, क्योंकि इनकी पॉपुलैरिटी पूरी दुनिया में छाई हुई है और कई सारे इंटरनेशनल इंटरव्यू भी इन लोगों ने दिए हैं। दोस्तों 7 लड़कों के इस ग्रुप में सभी की पॉपुलैरिटी आसमान छूती है, जिसकी वजह से कई सारे लोग इन्हें काफी पसंद करते हैं और कई सारे लोग तो इनकी तरह दिखना भी चाहते हैं। अब जैसे कि आप यूके में रहने वाली ओली लंदन को ही ले लीजिए, जैसे बैंड के एक मेंबर जिसका नाम जिमिन है उनकी तरह दिखना चाहते हैं, जिसकी वजह से उन्होंने दर्जनों सर्जरीज करवा ली और उसका खर्चा आया $95,000। अब हम आपको बता दें, ओली लंदन का एक ब्लॉगर है जिन्होंने जिमिन जैसा लुक पाने के लिए नाक की 3 सर्जरीज करवाई, अपने जबड़ों को छोटा भी करवा लिया, उसके साथ ही पता नहीं क्या क्या करवा डाला। लेकिन ये बात तो पक्की है, जिस हिसाब से इन्होंने पानी की तरह पैसे खर्च करके कोरियन सिंगर का लुक पाने की इच्छा जताई है, वो वाकई हैरान करने वाली बात है। Jordan James Parke. दोस्तों पिछले कुछ सालों से किम कार्देशियन ने मीडिया और सोशल मीडिया पर अपनी बेहतरीन पर्सनैलिटी से सभी को हैरान करके रख दिया है, जिसके बाद एक परफेक्ट फीमेल बॉडी का आइडिया ही बदल गया है और हर कोई इनके जैसा शानदार लुक्स और पर्सनैलिटी पाना चाहता है। हालांकि लड़कियां तो इनकी दीवानी है ही और लड़के भी कुछ कम नहीं है, जो किम जैसा लुक पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमारे सामने जॉर्डन है। दोस्तों ये किम का एक मेल वर्जन बनाना चाहते थे, जिस वजह से इन्होंने किसी का फैन होने की सारी हदें पार कर दी।
जहां इन्होंने कई सारी सर्जरीज करवाई जिसमें लगभग 1.5 लाख डॉलर का खर्च आया, जिसमें इन्होंने अपने लिप्स से लेकर चिन तक सभी फेस के पार्ट्स को करेक्ट करवाया और उसका अंदाजा तो आपको इनके फूले हुए होंठ देखकर लग गया होगा। हालांकि इन्होंने सबसे ज्यादा काम अपनी नाक पर करवाया, जिसमें ये परफेक्ट किम जैसी नाक ही चाहते थे। लेकिन हम आपको बता दें अभी भी ये अपने लुक से संतुष्ट नहीं हुए हैं, जहां ये लगातार और भी कई सर्जरीज करवाने की सोच रहे हैं और इस बारे में लगातार अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में बताते रहते हैं। इन्होंने किम के लिए इतना कुछ किया पर फिर भी इन्हें अभी तक उनसे मिलने का मौका ही नहीं मिला। हम तो यही चाहेंगे कि इनका ये सपना पूरा हो जाए और अब लुक्स ना सही तो कम से कम उनसे मिलन तो हो जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वक्त है आपसे अलविदा लेने का। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर देना।